कि अज़ने दोस्तों में शिवनाज जांगित सवागत करता हूं अपका मेरे यूट्यूब चैनल नौलेज वेकीजी में दोस्तों आज का हमारा चुछ टोपिक है वह ताइम एंडिस्टनस ताइम डिस्टनस बहुत जादा इंपर्टन टॉपिक बन जाता है क्यों क्योंकि इस से लेटेट दो और टॉपिक है इस टोटल तीन टॉपिक रहेंगे से बोटन स्ट्रीम है और प्रॉब्लम और ट्रेन सेम इसी के जो बैसिक से वहां यहां पी वहां पी यूज होने वाले हैं तो आपको टाम डिस्टनस इसमें रहेगा क्या सम्धिंग कुछ डिस्टनस ट्राइब करने के लिए तो आपको स्पीड निकालनी है तो एस टैप इसको स्पीड इन्ली टाइम यह सबसे इंपर्टन इसका फॉर्मला है यह आपको बहुत ज्यादा यूज होगा और इसी से सारे फॉर्म्लें मॉडिफ इससाँ से फाकी फॉर्म्लेंस भी सॉल करना है तक है इसाँ सबसे लाकी फॉर्मल में आपको याद रखाना है यह क्वी करनagues याद है कि D equal to S into T, तो DST बो लेंगे सको, ठीक है, तो यूनिट देख लेते हैं, अगर डिस्टन्स का यूनिट मीटर रहेगा, तो स्पीड मीटर पर सेकंड में होना चाहिए, और टाइम जो हो, सेकंड में ही होना चाहिए, यह स्टैंडर्ड यूनिट है, यह इसी तरह से हो किलो मिटर पर अगर इकोल स्टू फाइब एटीन मीटर पर सेकंड यह सब साथा इंबोर्डड है, यह आपको अच्छे से याद अखना है, यह आपको यह पाता है, इसका बेसिक से जानना है, तो मुझे कमेंड बॉक्स में पूछिए, मैं इसका बेसिक बाताओंगा, आप और वन मिनिट में 60 cm होता है, इस दोस्तों हमें कुछ फॉर्मेस देखना है, तो पहला है एवरेज स्पीड, दोस्तों यह बहुत ही इंपोर्टर मन दोता है, क्यों कि आप आगे देखो, आपको फॉर्मने में समझ में आएगा, यह आवरेज स्पीड होता क्या है, तेक है, अलाग अलाग स्पीड से से सेम डिस्टंस रहेगा, पहले कंडिशन में दोता हूं कि दोनों सेम रहेंगे, डी वन इक्वल टू डी तू रहता है, यह अगर कंडिशन है, एक ही वेहिकल दो अलाग अलाग स्पीड से ट्रैवल करता है, डिस्टंस बट सेम रहेगा, तो आप अगर सपोस्थ नंबर तक रहे उसने नंबर तक सपीड बदली है और डिस्टन्स अलाग अलाग है डीवन इस नॉट इक्वल टू तो अपको यह फार्मॉला यूसर करना है टोटल डिस्टन्स एकम डिस्टन्स का फार्मॉलाइब दिस्टी प्रस्टी थी अच्टू टीटो प्लस टीठीप बॉस एंग जितने यह बैसिक फॉर्मॉला है इसके लिए वन प्लस दीटू प्लस बीटीक फ्लस दीवन अपना इसए तो डीटीए अपन इस थाला एक इसका अगल इस करना है आपको तो आप मेंद हाल किजिए को सिंप्लिफाई किजिए डीटू दीटू हो दोस्तों जो वीजूल स्पीड हो रहता है कि हो दिख कैसे रहा है सामने वाली वेहिकल ठीकैंअ को फील कैसे हो रहा है तो अंस्टाइन ने थेरी दी थी थेरी अफ रिलीलटीविटी उसके बैसिस पर यह रिज़्टी बनती है जब कोई दो वहिकल स्पीड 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 की एडिशन हो जाता है और जब वही दो वहिकल सेम चलेंगे स्पीड का सब्ट्रेक्शन होता है यह आपको बहुत बैसिक याद रखना है बहुत से क्रेशन में इसका होने वाला है तो यहाद रखिए देखते हैं दोस्तों कलपक क्रॉसेश 600 मिटर लॉंग स्ट्रीट इन 5 मिनिट वाट इस ही स्पीड इन किलोमेटर पर और किलोमेटर प मुझे क्या कि दिया है नगें 200 मिटर इन तो इसको मैंने काणोर और ताइंप है 300 सकंड जकेनiones seconds है इसको पूट करेंगे तो स्पीड आ गया 600 डिवाड़ वैड़ टू मीटर पर सेकड्ड बट मुझे अंसर की किलोमेटर पर आर में तो हमने कहा था देखा था किलोमेटर पर को मेंटर पर सेकंड में करना है तो 5 by 18 से मुल्टिप्लाइब करना है तो मैं 18 वाइफ से मुल्टिप्लाइब करूँगा तो टो टो एंटो 18 अपॉन 5 एकुल टो 7.2 किलोमेटर पर यह इसका अंसर बन जाता है और में एक और मेथट देखेंगे इसी को सॉल करने की दुस्रा भी तरीका देख लेंगे सेम है तरीका से मैं जस्ट मैंने युनिट कन्वर्जन आपर नहीं की है तो मैं क्या कर रहा हूं पहले डिस्टंस को किलोमेटर में बना ले रहा हूं कि 600 में ता 1000 से डिवाइड किया 0. किलोमेटर आ जाया 300 सेकंड्स था और 5 मिनिट था तो मिनिट को मुझे आवर करना है तो मैं उसको 60 से डिवाइड कर दूँआ तो वह आवर में आएगा 60 से मुझे से डिवाइड करेंगे तो आवर में चला जाएगा वही है डिस्टी मुझे इसमें पूट करना है यह 0.6 कि किलोमेटर ऐसे मुझे फाइंड आउट करना है टाइम में 5 by 60 इसको सॉल करेंगे तो यह अंसर आएगा 7.2 किलोमेटर पर आर यह मेरा अंसर बनता है दोस्तों क्वेश्चिन नमबर 2 स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चिन नमबर 2 a train can travel 50% faster than car train है जो कार से 50% ज्यादा ट्रावल करती है उसकी स्पीड 50% जाता है बोट स्टार्ट फ्रॉंट ए एट सेम टाइम एंडिचेज पॉंट बी 75 किलोमेटर अवे फ्रॉंट एट दे सेम टाइम तो यहां पर क्या है यहां पर एह सपोज पॉइंट और यहां से 75 किलोमेटर डिस्टंस पर जो है वह वो है उनमें डिस्टंस 75 किलोमेटर और यहां पर भी है यहां से वो ट्रेन और कार साथ में चलती है और साथ में पहुचती है तो इसकी स्पीड जादा होने के बावजिद भी साथ में पहुचती है कि सेम टाइम ऑन दे वे हाववे ट्रेन लॉस्ट अबोट 12.5 मिनिट मतलब यहां पर ट्रेन जाते वक्त 12.5 मिट कहीं पर स्टेशन पर रुख गई थी और उसकी वाज़े से यह दोनों साथ में पुचती है अदर्वाइस ट्रेन 12.5 मिट पहले पहुच जाती थी कार से इंद स्पीड आफ को पूचिए तो देखते गीवन क्या के दिया है दोस्तों यह ने स्पीड रिकवाइड फॉर ट्रेन एस लिया मैंने यह 150 परसेंट आजाएगा ना 50 परसेंट मोर मतलब 150 परसेंट आफ एस है क्यों एस क्या रहेगा एस दस्पीड आफ कार रहेगी इस मेंस यह 1.5 ऐसा जाएगा थेन स्पीड आफ कितना एगा एस तो लिए उसको मै कि अब दूस्तों यहां पर ध्यान दो अगर मैंने इसका कार का टाइम अगर टी ले रहा हूं तो इसका टाइम टी से कमाना चाहिए अगर यह टी टाइम सपोस्ट यह अगर पचास मिट में पहुशता है तो इसको पचास में से 12.5 मिट कम लएंगे पहुशने के लिए ठीक कि हम इस इकविशन को सिंप्लिफाइ करेंगे क्या होगा यह एस और यह एस कैंसल हो जाएगा यह 1.5 टी इसको मल्टिप्ला होगा और यहां पर 1 टी बचेगा स्रिफ तो 1.5 इस और सिंप्लिफाइ किया इसको सॉल करोगे तो टी की वेलिए 75 बाट टू मिनिट मिल जाएग इस अगें यूज़ करेंगे हम DST D क्या है मेरे पास और कार के लिए कि मुझे कार की स्पीड इची डिसंस 75 किलोमेटर गीवन है एस मुझे निकालना है टाइम 75 बाट 2 मिनिट है तो इसको मैंने आवर में किया तो 1 बाट 60 मिल्टिप्लाइ कर दिया तो वो टाइम आवर में सब्सक्रान वैहर सुम्देद कर करेंगे को स्पीड औरफ कार मिल गई मुझे 122 डिलोमेटर और यह स्पीड अधी deja कresse Cyrus जखते रिख्ते व्याँज्ग वाक्ट 14 किलोमेटर पर और इस दो मेंध निकिलोमेटर निया पार दस किलोमेटर की स्पीड से ही चलना था प्ट गलत उसने एक्चुल डिसस्स कितना ट्रैवल किया उसको स्पीड जो थी उसकी 10 की स्पीड होनी चाहे थी बट वह 14 की स्पीड से जाना ठीक है तो हम देख लेते गीवन क्या है और इसने स्पीड था उसका 10 km किलमेटर पर होर उसको जाहिए था वाक कितने स्पीड से किया उसने 14 km पर आप किया है बत ही वक्ट किलमेटर मोर दिसस दूटू वाकिंग स्पीड इसने 20 km ज्यादा ट्रैवल कर लिया सपोस्को सौकूल करना था तो उसने 120 km ट्रैवल दिया यह एसमिशन गरते ठीक है तो 20 km जादा ट्रावल किया है आपके एंफ और वाकिंग डिस्टंस 14 किलोमेटर अगर यह स्पीड है तो एक घंटे में कितना किलोमेटर रावल करेगा 14 किलोमेटर ऑर ओर जिए चलता था तो यहां पर ध्याइन सब्सक्राइब तो इस एक घंटे में क्या हुआ उसने कितना डिस्टंस जादा ट्रावल किया यहां पर फॉर किलोमेटर का डिस्टंस एक्स्ट्रा ट्रावल किया उसने इस एक घंटे में यह 14 चलता है तो यह चलेगा बट उसने फॉर किलोमेटर किया नहीं उसने ट्वेंटी किलोमेटर एक को distance travel करने के लिए दोस्तों उन्होंने पूछा क्या है the actual distance travel by him actual distance travel कितना किया उसने हम फॉर्मला यूज करेंगे हमारा dst d equal to s into t distance मुझे निकालना है कितना travel किया उसका एक्चुल कितना था भी 14 km पर आपका स्पीड है इंटु टाइम कितना या टाइम फाइर आ रहा है तैन कि 14 फाइजा 70 कि किलोमेटर डिस्टंस उसने ट्रावल कर लिए ठीकिए 70 किलोमेटर डिस्टंस वो ट्रावल करेंगा नहीं तो तो question No.4 देखते है राहूल अन टूर ट्रेवल फरस्ट 162 किलोमेटर इच्पीड आप 64 किलोमेटर पर आर ट्रेक्स्ट 162 किलोमेटर एट 80 किलोमेटर पर पर स्पीड 80 है कि हए यहां पर स्पीड 80 यहें इन दे अवरेज स्पीड for the car for first 120 km 320 km के लिए उसका speed कितना रहे गा तो आगेन हम given देख लेता है d1 d1 i 160 km d2 i 160 km एक condition है average speed की जिसमें d1 equal to d2 रहेगा s1 d64 s2 d8 आपको दोस्तो average speed के लिए एसा मत करना कि 64 plus 80 divide by 2 करोगे आपको 72 km पर और मिलेगा बट वो गलत रहेगा average After average speed4 journey हमारा फॉर्मलाइं is average ट्वाइश एवट्ä स्टू अपॉन अपॉन स्टू अपॉन्स स्टू अजो हे रहीघा। big question दtest तो हैट रेंड नीवेरेज स्पीड पर और से लीचेश शूरा और समय के प्रेज़ स्पीड बिकम्स थर्टीफाइब अगर उसका स्पीड थर्टीफाइब किलोमेटर पर होता है तो पंद्रह मिंट लेट हो जाती है कितना मिल रहा है कितना मिल रहा है टी प्लस फिफ्टी रहेगा डिस्स ट्रैवल डी शॉक्राइब है है s1 s2 and then s1 की वैल लिए 40 time hati s2 35 और time एक टी प्लस 15 इसको simplify करेंगे तो टी मिलता है 105 मिनिट मिलता है तो इन यूजिंग डीस्ट अगें हम डीस्ट को यूज करेंगे डिसनस इकल टूस्पीड इंटिटी टाइम इसनस कितना था 40 मुझे डिसनस करना है स्पीड कितना है 40 किलोमेटर पर और टाइम कितना है 105 मिनिट है तो इसको मैंने सेकेंड में कर लिया तो डी कितना है जब हम इसको simplify करेंगे तो दी मिलेगा मुझे 70 किलोमेटर यह डिससेंस है लेंट इसके साथ दोस्तों में वीडियो को समप्त करता हूं थैंक्यू टूस्निंग में स्टे कनेक्टेड स्टे ट्यून